Hello friends, welcome back to my channel Smita's Indian kitchen में मैं स्मिता आज आपके लिए लेके आई हूँ एक रेसिपी जो है Rodge. महाराष्ट्र में इसे Rodge कहा जाता है, राजस्थान में इसे Bati कहा जाता है। महाराष्ट्र में जब गांव में यात्रा होती है तो यात्रा में ये ज़्यादा क्वांटिटी में बनाए जाते हैं। ये दाल, आलू बैंगन की सब्जी और Rodge, ऐसा इसका कॉम्बिनेशन है। अगर आप नॉनवेज खाना पसंद करते हैं तो नॉनवेज के साथ इसका तो कोई जवाब नहीं, लेकिन आप नॉनवेज नहीं खाते हैं तो कोई भी स्पाइसी सब्जी के साथ, ग्रेवी वाले सब्जी के साथ ये बहुत बढ़िया लगते हैं। तो आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करना ना भूलें। तो आइए हम देखते हैं इसकी रेसिपी। Rodge बनाने के लिए हमने लिया है चार कटोरी गेहूँ का आटा। Rodge बनाने के लिए वैसे तो दरदरा आटा चाहिए रहता है, जैसे सूजी होती है बस उसी प्रकार का, लेकिन हमारे पास जो घर में रोटी बनती है उसी का आटा है, तो हमने आज उसका ही आटा लिया है चार कटोरी। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी भर के मोटी सूजी। सूजी से ये बहुत अच्छे से बेक होते हैं और इसका जो टेस्ट है वो भी बढ़िया लगता है। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो कोई बात नहीं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक। एक चम्मच से थोड़ा सा हमने ज़्यादा नमक लिया है क्योंकि Rodge में नमक थोड़ा ज़्यादा ही होता है रोटी के कंपैरिजन में। और अभी हम डालेंगे इसमें चार से पाँच चम्मच रिफाइंड ऑयल। ये मोइन के लिए हम डालते हैं इसे, इसकी जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सारे जो इंग्रेडिएंट हैं वो अभी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा ऑयल के साथ आटे को रब कर लेंगे और इसे पानी से हम सख्त गूंद लेते हैं। पानी भी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा ही ऐड करना है क्योंकि अगर हम एकदम से पानी डालेंगे तो आटा हमारा सॉफ्ट हो सकता है। हमें थोड़ा सा टाइट डो ही इसका बनाना है, इसीलिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी का प्रयोग करेंगे। तो आटा हमने लगा लिया है और इसका एक अनइवन डो बनके बिल्कुल रेडी है। तो अभी Bati कैसी बनती है तो हम आपको बताते हैं। तो थोड़ा सा एक छोटा सा टुकड़ा हमने निकाल लिया है इसका। अगर आपको इससे थोड़ा बड़ा चाहिए तो आप बड़ा ले सकते हैं। आप मनचाहे आकार का या मनचाहा आप ये Bati बना सकते हैं। तो हमने थोड़ी सी बड़ी Bati ली है, मीडियम साइज़ की है ये, और एक बॉल इसका बना लिया है और बीच में से हम इसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। बस इसी प्रकार का हमें रोडगा चाहिए। ये परफेक्ट रोडगा बन बन के बिल्कुल रेडी है। और अभी हम इस आपको दूसरा भी रोडगा बना के दिखाएंगे। Bati और रोडगा सेम ही होता है, इसीलिए हम बार-बार इसे Bati भी बोल रहे हैं, रोडगा भी बोल रहे हैं।
मनचाहे साइज़ का आप इसे बना सकते हैं और इसे थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि आटा जो है हमारा थोड़ा सा सख्त है। एक बॉल ही आपको हाथ में बना लेना है और उसको बीच में से थोड़ा सा आपको प्रेस करना है। ऐसा करके हम सारे Rodge बना लेते हैं और उसे एक डिश में रख देते हैं। हमने सारे Rodge बना के बिल्कुल रेडी कर दिए हैं और अभी हमें इसे बेक करना है। तो हमारे पास गैस तंदूर है, तो अभी हमने वो प्री हीट करने रखा है। पाँच मिनट पहले हमने जो गैस तंदूर है उसको प्री हीट करने रखा था, तो पाँच मिनट में ये हाई फ्लेम पे प्री हीट हो चुका है। तो अभी हम इसमें जो Rodge बनाए हैं वो प्लेस कर देंगे एक एक करके और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। पंद्रह मिनट तक हमें इसे मीडियम फ्लेम पे पकाने हैं और पंद्रह मिनट तक हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे पकाने हैं। तो हमने इसे अच्छी तरीके से प्लेस कर लिया है और गैस का फ्लेम भी हम एक बार चेक कर लेंगे और इसे हमें अभी कवर करके रखना है और पंद्रह मिनट बाद हम इसे टर्न कर लेंगे। दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमने मीडियम फ्लेम पे इसे रखा था। तो अभी हम इसे देखते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कुछ कुछ बाटियाँ क्रैक हो चुकी हैं, कुछ कुछ जो Rodge हैं वो क्रैक हुए हैं। तो अभी हम एक बार इसे टर्न कर लेंगे, कुछ गोल्डन हुए हैं और कुछ नहीं हुए हैं। इसको अच्छे से फ्लेम नहीं लगा होगा तो आपको इसकी खबरदारी लेनी है। तो अभी हम इसे फिर से एकदम लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट तक सेंक लेते हैं। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमने लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए इसे रखा था। तो अभी हम इसे खोल के देखते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे सारे जो Rodge हैं वो अच्छी तरीके से पक गए हैं। पक गए हैं ये कैसा समझे, हर एक Rodge को क्रैक आया हुआ है, इसका मतलब ये है कि ये अंदर से बढ़िया से पक चुके हैं, अच्छे से बेक हो चुके हैं। इसे किसी किसी Rodge को कलर नहीं आया है तो डरने की कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा होता है, लेकिन ये अंदर से बहुत बढ़िया से हो चुके हैं। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो अभी हमें गैस का फ्लेम बंद करना है और इसे ऐसे ही रखना है, क्योंकि जो गैस तंदूर है वो बहुत बढ़िया से हमारा गर्म है और इसकी जो गर्मावट है वो बाटियों को लगेगी और फिर से ये थोड़ी देर के लिए पकेंगे। तो हमें इसे ठंडा कर लेना है। बाटियाँ हमने तंदूर से निकाल ली है और उसे हॉटपॉट में रख दिया है। तो अभी हम आपको एक Bati दिखाएंगे। तो देखिए ये बहुत बढ़िया से पकी हुई है और सारे जो बाटियाँ हैं वो इसी प्रकार से क्रैक हो चुके हैं और ये बहुत बढ़िया से पक चुके हैं। तो आप देख पा रहे होंगे हमने एक तोड़ दी है और ये बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं और ये लगते भी बहुत टेस्टी है। आप कोई भी मसालेदार सब्जी के साथ इसे खा सकते हैं या दाल के साथ भी ये बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
और मुझे कमेंट करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको रेसिपी? अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।